नमस्कार दोस्तों, आज समझेंगे ITR U क्या है, updated return क्या है इनकम टैक्स के अंदर, क्या इसको बिना लेट फीस, बिना टैक्स या बिना पेनल्टी के फाइल की जा सकती है, इसके बारे में डिटेल में समझेंगे। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिल सके। सो दोस्तों, समझते हैं सबसे पहले इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में। ITR U कौन फाइल कर सकता है? देखो, ऐसे पर्सन जिसने कभी ओरिजिनल रिटर्न, कभी ITR मतलब फाइल ही नहीं करी, वो ITR फाइल कर सकता है बैक डेट की। बैक डेट का मतलब हो गया जो करंट असेसमेंट ईयर है उससे पिछले दो असेसमेंट ईयर की ITR फाइल कर सकता है वो, ठीक है। और जिसको बिलेटेड रिटर्न फाइल करना है वो भी यहाँ पे ITR U के जरिए बिलेटेड रिटर्न फाइल कर सकता है। बिलेटेड रिटर्न का मतलब हो गया ऐसी ITR जिसकी ड्यू डेट खत्म हो गई है और जिसका असेसमेंट भी खत्म हो गया है, तो उस केस में आप, अ, ITR U के ज़रिए फाइल कर सकते हैं। अब जैसे कि मैं बताऊं, बाईस तेईस का असेसमेंट ईयर इकतीस दिसंबर को ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो उस केस में आप ITR U के ज़रिए अपनी रिटर्न को फाइल कर सकते हैं। अब इकतीस दिसंबर को असेसमेंट ख़त्म होता है, पहले इकतीस मार्च को ख़त्म होता था। उसके बाद अगर रिवाइज रिटर्न फाइल करनी है आपको बैक डेट की, तो उसकी रिवाइज रिटर्न भी ITR U के ज़रिए फाइल कर सकते हैं। updated return कौन कौन फाइल कर सकते हैं बताया मैंने। देखो, जिसने कभी रिटर्न फाइल नहीं करी है, जिसने इनकम प्रॉपरली रिपोर्ट नहीं करी है, वो कर सकता है, मतलब रिवाइज कर सकते हैं अपनी ITR को ITR U के जरिए। रॉन्ग हेड में इनकम दिखा दी है उस केस में कर सकता है, ये भी रिवाइज का हो गया। अगर कैरी फॉरवर्ड लॉसेस में रिडक्शन होता है, मतलब कम होता है कैरी फॉरवर्ड लॉस, तो उस केस में कर सकते हैं। अगर कैरी फॉरवर्ड लॉस बढ़ाते हैं तो उस केस में नहीं कर सकते। अनऑब्जर्व डेप्रिसिएशन का उस केस में कर सकते हैं। टैक्स लाइबिलिटी जो एक सौ, सेक्शन एक सौ पंद्रह जी बी के अंदर या सेक्शन एक सौ पंद्रह जे सी के अंदर है, उसका रिडक्शन होता है तो कर सकते हैं। रॉन्ग टैक्स आपने कैलकुलेट कर रखा है तो उस केस में भी आप ITR U के ज़रिए करेक्ट टैक्स को कैलकुलेट करके फाइल कर सकते हैं। देखो, ITR U कौन फाइल नहीं कर सकता? updated return जिसका लॉस है, कैरी फॉरवर्ड लॉस है, उस केस में फाइल नहीं कर सकता अगर लॉस बनती है तो। अपनी टैक्स लाइबिलिटी को कम करता है, डिक्रीज करता है, पहले उसकी टैक्स लाइबिलिटी ज़्यादा थी और अभी ITR U के ज़रिए टैक्स लाइबिलिटी को कम करता है तो उस केस में नहीं कर सकता। रिफंड को बढ़ाना चाहता है ITR U के ज़रिए, updated return के ज़रिए, तो उस केस में फाइल नहीं कर सकता। कोई भी सर्च है, सर्च इनिशिएट किया गया है सेक्शन 132 के अंदर, उस केस में नहीं कर सकते। कोई भी सर्वे कंडक्ट है सेक्शन 133 ए के अंदर, तब नहीं कर सकते हैं। कोई रीअसेसमेंट है, असेसमेंट है, रिकम्प्यूटेशन है, पेंडिंग है आपका उस एसएससी का, तो उस केस में नहीं कर सकते हैं। और अदर जो नोटिफाइड पर्सन है डिपार्टमेंट के द्वारा, वो नहीं कर सकते। updated return की फाइलिंग का पीरियड क्या होता है, कब तक फाइल किया जा सकता है? updated return को फाइल किया जा सकता है ट्वेंटी फोर मंथ के अंदर, मतलब किसी भी असेसमेंट ईयर के updated return को ट्वेंटी फोर मंथ के अंदर फाइल कर सकते हैं। अगर वो ट्वेंटी फोर मंथ एक्सपायर हो जाता है तो उस असेसमेंट ईयर का आप updated return फाइल नहीं कर पाएंगे। दोस्तों जैसे कि अभी करंट असेसमेंट ईयर चल रहा है बाईस तेईस, तो ये तो फाइल कर सकते हैं, लेकिन असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस बीत चुका है, इस केस में आप updated return को फाइल कर सकते हैं, updated return के जरिए फाइल कर सकते हैं, क्योंकि इसका अभी जो ट्वेंटी फोर मंथ है वो कंप्लीट नहीं हुआ है। अगर ट्वेंटी फोर मंथ कंप्लीट हो जाएगा तब उस केस में आप updated return को फाइल नहीं कर पाएंगे। दोस्तों इसके अंदर पेनल्टी भी लगती है, एडिशनल पेमेंट होती है टैक्स की, एडिशनल पेनल्टी लगेगी अगर आप updated return फाइल करेंगे तो। इसमें पच्चीस परसेंट पेनल्टी लगती है अगर updated return within twelve month के अंदर फाइल की जाती है, और पचास परसेंट पेनल्टी लगेगी अगर updated return बारह से चौबीस महीने के बीच में फाइल की जाती है। तो इसी के अकॉर्डिंग आपको एडिशनल टैक्स पे करना पड़ेगा अगर आप updated return फाइल करते हैं। updated return को वेरीफाई किया जा सकता है डीएससी के द्वारा, डिजिटल सिग्नेचर के द्वारा, या फिर ईवीसी आधार ओटीपी के जरिए कर सकते हैं। ईवीसी के अंदर बहुत सारे ऑप्शन है, आधार ओटीपी, बैंक के द्वारा आप ओ टी पी जनरेट कर, कर सकते हैं, या फिर डिजिटल सिग्नेचर। इन दो ही मेथड का यूज़ करके आप यहाँ पे updated return को फाइल कर सकते हैं। अगर आप पेपर रिटर्न फाइल करना चाहें, साइन करके भेजना चाहें, तो वो वो नहीं कर पाएंगे आप updated return के ज़रिए। अभी हम बात करते हैं क्या टैक्स लाइबिलिटी ज़ीरो हो तो क्या यहाँ पे updated return को फाइल किया जा सकता है? तो इसका आंसर है यस, हाँ आप फाइल कर सकते हैं, क्योंकि पहले भी हमारा अगर पाँच लाख तक की इनकम होती थी तो उस केस में टैक्स नहीं लगता था। तो अगर आपकी इनकम पाँच लाख से कम है तो updated return के ज़रिए कर सकते हैं। लेकिन इसमें हो क्या रहा है, आपको लेट फीस भरनी पड़ेगी, क्योंकि मैंने भी अभी बहुत क्लाइंटों की रिटर्नें फाइल करी है अपडेटेड ITR, तो उस केस में लेट फीस भरनी पड़ रही है। तो टैक्स तो नहीं बनेगा लेकिन लेट फीस लगेगी, वो जमा करानी पड़ेगी अगर पाँच लाख तक की इनकम है। पाँच लाख से ऊपर जाएगा तो टैक्स भी लगना है, लेट फीस भी लगनी है, देन उसके बाद पच्चीस परसेंट या पचास परसेंट की पेनल्टी भी लगनी है, तो वो आपको देना पड़ेगा अगर आप updated return को चूज़ करते हैं, फाइल करते हैं तो। बाकी आने वाली वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप updated return को फाइल करेंगे इनकम टैक्स पोर्टल पे। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।